नमस्कार, आप देख रहे हैं VK NEWS और मैं युधिष्ठिर उपाध्याय। कहते हैं कि आप सच्चाई को छुपाने की लाख कोशिश कर लो, लेकिन आज नहीं तो कल पकड़े जाओगे। और जब दुनिया के सामने वो सच्चाई सामने आएगी तो इतनी छीछा लेदर होगी कि शायद ही कभी कल्पना की हो। ऐसा ही कुछ बात बात पर झूठ बोलने वाले दगाबाज चीन के साथ हुआ है, क्योंकि दुनिया को कोरोना की तबाही में झोंकने वाले चीन ने किस तरह से खुद को बचाने के लिए झूठ पर झूठ बोला कि यह वायरस उसके यहां से पैदा नहीं हुआ, मगर उसके ही कई डॉक्टरों ने इस झूठ को बेनकाब करते हुए जिनपिंग की नीयत की पोल खोल कर रख दी, जिसके बाद दुनिया भर के देशों ने चीन की इस नापाक हरकत की वजह से उस पर एक के बाद एक शिकंजा कसना शुरू कर दिया। इसके बाद धोखेबाज चीन एक और बड़ी सच्चाई को लगातार छुपाता रहा, लेकिन अब वो सच्चाई सबूत के साथ दुनिया के सामने आ गई है तो उसकी दुनिया में किरकिरी हो रही है। दरअसल चीन का जो झूठ बेनकाब हुआ है वो जुड़ा हुआ है 15 जून की रात गलवान घाटी में हुई हिंसक झड़प से, क्योंकि चीन की ओर से की गई इस धोखेबाजी में हमारे 20 जवान शहीद हो गए थे। इस दौरान हमारे जवानों ने भी चीनियों को गर्दन तोड़ पराक्रम दिखाते हुए उसके 40 से ज्यादा सैनिकों को ढेर कर दिया था। भारत ने अपने शहीद हुए इन सैनिकों की संख्या बताई थी और साथ ही देश की रक्षा के लिए खुद को बलिदान करने वाले इन शूरवीरों को सम्मानपूर्वक विदाई भी दी गई थी। लेकिन चीन ने आज तक अपने मारे गए सैनिकों के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी। लेकिन अब चीन का ये झूठ बेनकाब हो गया है। दरअसल पहली बार चीनी सैनिकों के कब्र की तस्वीरें इंटरनेट पर वायरल हो रही हैं। चीनी ट्विटर कही जाने वाली वहां की माइक्रो ब्लॉगिंग साइट वीवो पर वायरल हो रही है चीनी सैनिकों की कब्र की तस्वीरें हैं जो जिनपिंग के झूठ की पोल खोल रही हैं। तस्वीरों में एक स्मारक दिख रहा है जिसमें कब्र ही कब्र नजर आ रही है। इन्हीं कब्रों में से एक कब्र पर चीन की मैंडरिन भाषा में जो लिखा है उस पर आपको ध्यान देना चाहिए। इनमें से एक कब्र पर लगे पत्थर पर लिखा है कि शहीद चैन शियांग ग्रे की कब्र है, जो कि चीन की सेना की 13वीं रेजिमेंट की यूनिट नंबर 69316 में थे। इस यूनिट की तैनाती दक्षिण शिनजियांग में है। आगे लिखा है कि सैनिक का जन्म दिसंबर 2001 में चीन के फुजियान प्रांत में हुआ और इस सैनिक ने 2020 में भारत से लड़ते हुए अपनी कुर्बानी दी। ये वही चीन है जो अब तक ये मानने से इनकार कर रहा था कि 15 जून की रात गलवान में उसका कोई भी सैनिक नहीं मारा गया था। लेकिन चीन के 40 सैनिकों की ये कब्रें बताती हैं कि चीन को उस रात बहुत बड़ा नुकसान हुआ था और चीन के लिए ज्यादा दिनों तक इस सच पर पर्दा डालना आसान नहीं था। तो वही लद्दाख के पैंगोंग झील के दक्षिणी इलाके से चीन का सफाया हो गया है। भारतीय सेना का सामना करते ही चीनी सैनिकों को एहसास हो गया कि जान बचाना है तो यहां से भाग निकलो, और हुआ भी ऐसा। ड्रैगन की आर्मी दुम दबाकर भाग खड़ी हुई। पैंगोंग शो की ब्लैक टॉप हिल्स पर भारतीय सेना ने कब्जा कर लिया है। इस इलाके पर चीन अपना दावा करता रहा था। 29 से 30 अगस्त को करीब 500 चीनी सैनिक टैंकों के साथ यहां कब्जा करने के लिए आए थे, लेकिन भारतीय जाबाजों ने उन्हें खदेड़ दिया। इसके बाद चीन की जग हसाई हो रही है। पूरी दुनिया की नजर इस वक्त भारत और चीन के बीच चल रही तनातनी पर है। इसमें चीन की गीदड़ भभकियां बेनकाब हो चुके हैं। अब भारत ने पैंगोंग शो झील के दक्षिणी इलाके में चीन को उसी की भाषा में जवाब देते हुए ऊंचाई वाली जगह पर अपनी पैठ मजबूत कर ली है, जो चीन की हिमाकत पर तगड़ा प्रहार करेगी। देश और दुनिया की तमाम खबरों को पाने के लिए देखते रहिए VK NEWS. नमस्कार।